अगर किसी पक्षी की चोंच तूट जाए, तो वो भूखा मर जाएगा, क्योंकि बिना चोंच के वो खा नहीं सकता। लेकिन इगल एक ऐसा बर्ड है जो जान बूज कर खुद ही अपनी चोंच को तोड़ देता है। लेकिन इगल ये जानते हुए भी कि वो बिना चोंच के भूका मर सकता है। तो फिर भी वो अपनी चोंच को क्यों तोड़ता है। चलिए जानते हैं दोस्तों, एक ऐगल 320 किलो मीटर प्रती घंटे की रफ़तार से उड़ सकता है और ये अपनी नुकीली चोंच से बड़े से बड़े शिकार को चीर फाड़ सकता है। लेकिन जब एक ऐगल की उम्र 30-40 वर्स के आसपास हो जाती है तो इसके पंख भारी हो चुके होते हैं और चोंच की शार्पनेस कम हो जाती है। इसलिए ना ही ये ऐगल ढंक से उड़ पाता है और ना ही शिकार कर पाता है और एगल के मरने की नौबत आ जाती है। तब उसके बाद ये एक उंची चटान पर चला जाता है और पत्थर से मार मार कर अपनी चोंच को तोड़ देता है। तीन से चार महीने भूखा रहने के बाद इसकी नई चोंच उगाती है। और अब उस नई चोंच की मदद से ही अपने पुराने पंकों को उखाड़ कर फेंक देता है। फिर दो से तीन महीने में इसके नए पंक आ जाते हैं। 6-7 महीने की दर्द भरी प्रक्रिया से गुजरने के बाद इगल आसमान में फिर से राज करने के लिए तयार हो जाता है।